असलाम अलेकुम वेलकम टू फरीन कुकिंग्स पोर यू यूट्यूब चैनल तो आज मैं आपके साथ अंडे के कबाब बनानी की रेस्पी शेयर करूँगी जो के बहुती टेस्ट ये बनते हैं और इसे बनाना भी काफी आसान है तो फिर चलिए इस मज़ेदार से अंडे के कबाब यानी अंडे के टिकी हम बनाना शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर लें और इसी के साथ ये बैल के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताके मेरी नई वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके तो फिर चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ तो ये मैंने तीन बॉयल्ड आलू ले लिए हैं तो ये तीन मीडियम साइज के उबले हुए आलू हैं जिसका मैंने चिलका रिमूव कर लिया हैं तो आलू को हम सबसे पहले ग्रेट कर लेंगी अगर आपके पास ग्रेटर नहीं है तो आप इसे मैश भी कर सकते हैं आलू मैंने ग्रेट कर लिये और इसके बाद दिखिये कि मैंने एक बॉइल एग ले लिया है इसे भी हमें ग्रेट कर लेना है तो ये तकरीबन मैंने तीन अदद अंडे लिये हैं उबले वे तो ये तीनों अंडों को हमें अच्छे से ग्रेट कर लेना है तो चलिए हमने तीनों अंडों को ग्रेट कर लिया है तो इसे हम साफ कर लेते हैं क्योंकि हमें कोई भी चीज जाया नहीं करनी चाहिए इसके बाद हमें इसमें कुछ चीज और अड़ करनी है जैसे कि यह मैं अड़ करी हूँ इसमें प्यास का टीवी बारीक चॉप कीवी प्यास है एक मीडियम साइस की तो यह हम इसमें अड़ कर देंगे और इसके बाद हम इसमें ये चार मीडियम साइज की बारिक चॉप कीवी हरी मिर्चा अट कर देंगे और इसके बाद ये दिखिए ये मैंने धनिया और पुदीने को साथ ही मैंने बारिक चॉप कर लिया है ये मैंने तकरीबं तीन से चार टेबल स्पून लिया है तो ये मैं इसमें थोड़ा सा ज्यादा ये अट करेंगेंगे इसका फलेवर कबाब में बहुत ही अच्छा आता है और इसके बाद में इसमें बारी आती है मसाले अट करने की तो ये मैं इसमें अट कर रही हूँ के यहां मैं प्रउख टी शुन में एट कर रही आर यह और ये वन वण टी स्पूँन मैं अधकर दिया गरम-मसाला पौडर्र और ये इसके बाद दिखें यह मैं इसमें 1-2 कॉण फ्लार एड़ कर रियु को तो इसे हम दाल देते हैं बाल में तो बस अब रôm आपको दचते हैं चुरें तो इसे मैंने चुछ से दो आपको या छो दिया लेकिन थो तो इसे मैं तो इसे में तो ये यह सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है तो इसके अब हम कबाब तयार कर लेंगे तो जितनी साइज के आप कबाब बनाना चाहते हैं उतना बैटर आप हाथ में ले लें और इस तरह से इसके कबाब बनाकर तयार कर लें तो यह देखिए यह हमारी एक टिक्की बनकर तयार हो चुकी है तो इसी तरह से हमें इसके सारी टिक्की सारे कबाब हमें इसके बनाकर तयार कर लेंए तो इसे हम रख देते हैं प्लेट में और इसी तरह से हमें सारी टिक्की बनाकर रख लेनी है तो चलिए अंडे के सारे कब तो आप दालते जाने हैं और इसे दोनों साइट से गुल्डन होने तक फ्राइ कर लेना है और गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है मीडियम फ्लेम पर हमें इसे अच्छे से फ्राइ कर लेना है तो यह एक साइट से फ्राइ हो चुके हैं तो इसकी हम साइट चेंज कर लेंग तो इसे हम आइल से निकाल लेंगे और इसी तरह से हमें बाकी के सारी कबाब भी फ्राइ कर लेने हैं तो लीजे तेयार हैं हमारे अंडे के मज़ेदार कबाब तो आप इसे अपने पसंद की किसी चुट्णी या फिर टॉमाइटो केचप के साथ इंजॉय कर सकते हैं तो उमीद करती हूँ आपको आज कि अंडे के कबाब अंडे के टिक्की की रेसिपी पसंद आई होगे अगर पसंद आई तो इसे लाइक शेर ज़रूर करें चैनल पर आप नए है तो चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर लें और मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको ये अंडे के कबाब की रेसिपी कैसी लगी है तो फिर मिलते हैं किसी और मज़ेदार रेसिपी के साथ परिम को दीजे अजासत अगली वीडियो तक अल्ला हापिस